दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करने आला हूँ ICSA bank credit card recent समय में कैसे आप बनवा सकते हैं मैं आपने चार credit card लेने के experience पर बताने आला हूँ क्या ये चारो credit card लेने में home verification, office verification या income proof लिया गया या नहीं सब कुछ बताने आला हूँ आज के इस वीडियो में देखें दोस्तो जब भी ICSA bank credit card का बात आता है तो सबके मन में एक ही ख्याल आता है Amazon Pay ICSA credit card और ऐसा हो भी क्यों ना क्योंकि ये credit card ICSA bank का top credit card में से आता है जो कि आपको Amazon के उपर 5% का cashback देता है अगर आप prime member है तो और non prime member के लिए 3% का cashback all other spend के उपर 1% का cashback मिलता है चाहे आप rent पे कर लेंगे तो भी आपको reward मिल जाते हैं जो कि reward आपके Amazon wallet में दिये जाते हैं लेकिन ये card जितना ही बढ़िया है उतना ही मुश्किल से सभी को दिया जाता है तो इस card को तो हम फिलाल के लिए skip करते हैं और बात करते हैं जो card आसानी से मिल सकता है देखें दोस्तों ICC bank में mid segment में भी बहुत सारे credit card आपको मिल जाते हैं जैसे कि MMT credit card हो गया, Coral Lupe card हो गया, Coral Visa card हो गया और भी बहुत सारे card है जो आपको 4WN plus GST के साथ मिलता है लेकिन आज मैं आपको apply करके दिखाने आला हूँ ICC bank का बिल्कुल ही lifetime free credit card जो की है ICIC platinum chip credit card ये ICC bank का बिल्कुल ही base variant का credit card है और ICC का सबसे ज़्यादा issue किये जाने आला ये credit card है और हम इस card को apply भी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि card important है card का variant या card का limit ये सब तो हम बाद में change कर सकते हैं upgrade करवा सकते हैं card हमारे लिए फिलाल important है तो चलिए सबसे पहले हम card apply करने का process देख लेते हैं उसके बाद हम बात करेंगे कि approval तक क्या process रहता है और end में मैं आपको ये भी बता दूँगा कि Amazon Pay ICC credit card आप कैसे ले सकते हैं क्योंकि मैंने भी सबसे पहले MMT credit card लिया था उसके कुछ दिन बाद हमने Amazon Pay ICC credit card बनवा लिया बिना किसी verification के वो process में इस वीडियो में बताने आला हूँ खैर card अपलाई करने का direct link आपको decision पिन कोड़ मिल जागा उसके बाद इस page के उपर redirect हो जाएंगे जहां पे देखिलिए कि लेली mention है no joining fee, no in all fees यानि कि बिना किसी condition कि ये card आपको lifetime free मिलने वाले हैं जो कि इस card के उपर fuel surcharge way of भी देखने को मिल जाते हैं reward point भी आप earn करेंगे पर एक transaction के उपर और इस card से किसी भी merchant के उपर offer चलना होगा ICC bank credit card का discount coupon या cashback offer तो वो सब benefit आप ले पाएंगे for example Amazon के उपर instant discount flip card के उपर instant discount Tata new के उपर instant discount चलिए card को आप apply करते हैं apply now के उपर हमने click किया अब यहाँ पे देखे लिए full name एंटर करना है email id एंटर करना है और यहाँ पे city select करना है और pen number एंटर करना है और नीचे continue के उपर किलिक करना है फिलाल दोस्तों इस list में हमारा city का name नहीं आ रहा है तो नीचे हम other city के उपर किलिक करेंगे और उसके बाद city name एंटर करने का option आ चुका है मैं यहाँ पे अपना city name डाल देता हूँ और बागी का detail फिल करके हम continue करते है इस page के उपर ध्यान देजेगा अगर आपका ICC bank में credit card पहले से बार बार decline होता है तो इस बार आप apply करते समय नया mobile number और नया email id का use करें ताकि आपका card approve हो जाए ऐसा मैं इसलिए बता पा रहा हूँ क्योंकि कई बार customer care ने हमें यह चीज़ सजेस्ट किया है और यह चीज़ वाकई काम करता है जिस बज़े से मेरे पास ICC के charge credit card है तो आप try कर सकते हैं या first time ही apply कर रहे होंगे तब तो primary email id और mobile number से ही apply करे चलिए digital filter करके आगे बारते हैं चलिए उसके बाद अगला page के उपर what is your employment type यहाँ पे पूछा जा रहा है तो जो भी काम धंदे का name है जो भी दुकान का name है वो चीज़ यहाँ पे आप डालेंगे और नीचे continue के उपर click करेंगे लेकिन मैं हूँ self-employed तो यहाँ पे मैं self-employed select करता हूँ उसके बाद देखिए नीचे gross turn hour of last year पूछ रहा है यानि कि यहाँ पे ना ही monthly income पूछ रहा है ना ही salana income पूछ रहा है यह आपके company का या business का या आपके काम धंदे का turn hour पूछ रहा है यानि कि पूरे साल का total sale कितना है तो यहाँ पे आपको confuse बिल्कुल भी नहीं होना है monthly या salana income नहीं डालना है चलिए मैं यहाँ पे अपना turnover select कर लेता हूँ उसके बाद नीजे पूछा जा रहा है यह जो amount आपने बता है turnover का क्या ITR में यही चीज दिया हुआ है तो yes or no में जवाब देना है तो यहाँ पे मैं yes रखने आ ला हूँ और नीचे continue के उपर हम click करते हैं तो देख लिए यहाँ पे क्या क्या option है सबसे पहला आता है no account दूसरा है salary account है तो select करेंगे saving या current account है तो select करेंगे home loan, car loan या credit card बगेरा है तो आप यहाँ पे select करेंगे आपने हिसाब से लेकिन मेरा ICC bank में अभी तक कोई relation नहीं है तो यहाँ पे मैं no account करूँगा और नीचे continue के उपर click करूँगा अब देख लिए यहाँ पे पूछा जा रहा है phone number यानि कि यहाँ पे मौला में डालेंगे और get OTP के उपर click करेंगे और हमारे नमर के उपर OTP भेजा गया है OTP हम submit करेंगे और यहाँ पे data worth फिल करके और terms and condition agree करेंगे और नीचे submit के उपर click करेंगे और आप देख लिए finally यहाँ पे बता दिया गया है you are eligible for ICC bank credit card thank you for interest our executive will connect with you shortly बस इतना ही process से आपका card apply हो जाता है इससे आगे का process मैं आपको guide कर देता हूँ इतने सारे card लेनी के experience के basis पे देखिए अगला step में ICC bank के द्वारा आपको call किया जाता है वहाँ पे कुछ और detail आपसे पूछे जाएंगे जैसे की आप job करते हैं तो कहा job करते हैं office address क्या है home address क्या है father mother name क्या है selling person है या self-employed है account में पैसे आते हैं या mode of payment क्या है इसी के साथ आपके office address का landmark क्या है और home address का landmark क्या है यह सारा detail पूछने के बाद वो form fill कर देते हैं उसके बाद instant वो video KYC का link जन्रेट करवा देते हैं और वो on call आपको बोलेंगे कि मैं phone करता हूँ आप video KYC complete कर लो और जब तक आपका सारा process complete नहीं हो जाता है तब तक वो follow up लेते रहेंगे और again मैं आपको बता दू यह सब इसी लिए बता पा रहा हूँ क्योंकि recently है हमने family member का card apply किया था तो यही process हुआ था तो जैसे ही आप यहाँ पर video KYC complete कर लेते हैं उसके बाद finally आपका जो application है वो submit हो जाता है और चला जाता है approval department में और अगर आपका civil खराब है तो यह जो अभी हमने application submit किया इसके बाद कोई phone वगेरा आता ही नहीं है और अगर आपको phone आ गया और detail फिल करवा करके video KYC का link वो generate करवा देते हैं it means आपका civil से qualify हो चुका है थोड़ा बहुत और verify करने के बाद आपका card approve कर दिया जाएगा और video KYC के बाद जो आपका application approval department में जाता है वहाँ पर depend करता है कि आपका credit profile कैसा है पहले से credit card आप यूज कर रहे है या नहीं कोई default तो नहीं है इसी के साथ document आपका सही है या नहीं कि KYC detail match हो रहा है या नहीं और यहाँ पे ध्यान दिजेगा अगर आपके pen card के उपर 5 साल से ज्यादा पुराना photo है तो यहाँ पे KYC reject भी हो सकता है ऐसा कोई official announcement नहीं है लेकिन मैं आपने experience के basis पे आ रहा हूं तो 5 साल से ज्यादा अगर कोई भी document है जैसे की pen card या अधार card तो आप अपने सहुलियत के लिए इस चीज को update करा करके जरूर रखे ताकि कोई भी KYC reject ना हो मैं ICICI ही नहीं किसी भी bank का बात कर रहा हूं तो यह सब process complete होने के बाद आपका card अप्रूब कर दिया है कि यह आपके पीछे time based करें यानि का home verification या office verification या income proof यह demand करें अगर civil सही होगा तो card आपको दे देंगे civil सही नहीं होगा तो आपका decline कर देंगे ना जंजट में तो bank भी नहीं पढ़ना चाता है और वैसे भी यह end मौका चलना है तो वो फटावर्ट से जिनको card देना होग उनको दे करके और यह अपना target पूरा करके हट जाएंगे तो recent समय में ICC bank credit card लेने का complete process यही रहने आला है जाई यह card का direct applying decision भी इनको मिल जागा बस आप ध्यान यह रखिए गगा कि पहले जिस मौल नंबर और email ID से card decline हुआ था इस बार वो detail आप फिल ना करें तो बस दोस्त